हाय, गुड मॉर्निंग। आज हम लोग मेमोरी के, स्मृति के concept of Ebbinghaus and Bartlett पे चर्चा करूंगी। सबसे पहले Concept of Ebbinghaus, Ebbinghaus का व्यू, Ebbinghaus का दृष्टिकोण। Ebbinghaus ने स्मरण को एक पुनः उत्पादक प्रक्रिया, रिप्रोडक्टिव प्रोसेस माना है। उन्होंने कहा है कि किसी विषय का प्रत्यावाहन, रिकॉल उसी रूप में संभव होता है जिस रूप में उसे सीखा जाता है। उनके अनुसार प्रत्यावाहित सामग्री, रिकॉल्ड मटेरियल, वास्तव में सीखी गई सामग्री, लर्न मटेरियल की कार्बन कॉपी या फोटो स्टेट होती है। सीखी गई सामग्री तथा प्रत्यावाहित सामग्री में मात्रात्मक अंतर हो सकता है, परंतु गुणात्मक अंतर नहीं। प्रत्यावाहन के समय सीखे गए विषय के स्वरूप में मात्रात्मक परिवर्तन भले हो, गुणात्मक परिवर्तन नहीं होता है। Ebbinghaus ने अपने दृष्टिकोण को प्रमाणित करने के लिए मौखिक सामग्री, वर्बल मटेरियल पर प्रयोग किया। उन्होंने निरर्थक पदों, नॉनसेंस सिलेबस को सामग्री के रूप में व्यवहार करके अपने ऊपर की प्रयोगात्मक अध्ययन किया। उन्होंने निरर्थक पदों की एक लंबी सूची याद करने के लिए कहा और ये सूची याद करने के लिए भिन्न-भिन्न समय अंतरालों, टाइम इंटरवल्स के बाद रिटेंशन धारणा की जांच की गई। उन्होंने देखा कि जिस रूप में निरर्थक पदों को, नॉनसेंस सिलेबस को याद किया गया, उसकी धारणा उसी रूप में सुरक्षित थी।
जिससे उन्हें उसी रूप में व्यक्त करना संभव हो सका। परंतु जैसे जैसे टाइम इंटरवल बढ़ता गया, रिटेंशन की मात्रा घटती गई, जिससे विस्मरण, फॉरगेटिंग की मात्रा बढ़ती गई। शुरू शुरू में तेज गति से और बाद में मंद गति से। इस आधार पर कहा गया कि स्मरण एक पुनः उत्पादक प्रक्रिया है। ये आपके Ebbinghaus के कॉन्सेप्ट हैं, Ebbinghaus के दृष्टिकोण हैं, Ebbinghaus के व्यू हैं। नेक्स्ट आप लोगों को बार्टलेट का दृष्टिकोण या कॉन्सेप्ट ऑफ बार्टलेट या बार्टलेट व्यू पर चर्चा करूंगी। बार्टलेट व्यू या कॉन्सेप्ट। बार्टलेट ने स्मरण को एक रचनात्मक प्रक्रिया, कंस्ट्रक्टिव प्रोसेस माना। उन्होंने कहा कि प्रत्यावाहित सामग्री सीखी गई सामग्री का फोटो स्टेट या कार्बन, कार्बन कॉपी नहीं है। रिकॉल करते समय, प्रत्यावाहन करते समय सीखे गए विषय में मात्रात्मक एवं गुणात्मक परिवर्तन होते हैं। उन्होंने Ebbinghaus के दृष्टिकोण की आलोचना की। उन्होंने कहा कि Ebbinghaus के प्रयोग में निम्नलिखित दोष डिमेरिट्स थे। नंबर वन, उन्होंने निरर्थक पदों, नॉनसेंस सिलेबस पर प्रयोग किया जो बहुत हद तक अस्वाभाविक था। निरर्थक पदों के प्रत्यावाहन में गुणात्मक परिवर्तन की संभावना नहीं होती है। यदि वे सार्थक सामग्रियों, मीनिंगफुल मटेरियल्स पर प्रयोग किए होते तो वे भी इसी निष्कर्ष पर पहुंचते कि स्मरण एक रचनात्मक प्रतिक्रिया है। नंबर टू, Ebbinghaus ने पूर्ण अधिकार विधि, मेथड्स ऑफ कंप्लीट मास्टरी को धा-, धारणा मापक रिटेंशन टेस्ट के रूप में व्यवहार किया, जो स्वाभाविक जीवन से काफ़ी हद तक भिन्न है। नंबर थ्री, Ebbinghaus के अनुसार धारणा या स्मृति रिटेंशन या मेमोरी तभी सही मानी जाती है जब प्रयोज्य सीखे गए पदों को ठीक उसी रूप में व्यक्त करता है। पद मीन्स आइटम्स, जिस रूप में उसने उन्हें सीखा था। यदि सूची में एक्स ओ वाई हो तो प्रयोज्य उसे एक्स ए वाई के रूप में व्यक्त करे तो रिटेंशन शून्य मानी जाएगी। उनका यह विश्वास दोषपूर्ण है क्योंकि प्रयोज्य की इस प्रतिक्रिया से भी आंशिक धारणा का बोध होता है। नंबर फोर, Ebbinghaus ने स्वयं प्रयोज्य तथा प्रयोगकर्ता, सब्जेक्ट एंड एक्सपेरिमेंटल, दोनों का काम किया, जो स्वाभाविक नहीं है। इस कारण भी उनके सिद्धांत या दृष्टिकोण की विश्वसनीयता घट जाती है। बार्टलेट ने स्पष्ट रूप से कहा कि Ebbinghaus के प्रयोग में ये सारे दोष नहीं होते, होते तो वे गलत निष्कर्ष पर नहीं पहुंचते। स्मरण को पुनः उत्पादक प्रक्रिया नहीं मानते बल्कि रचनात्मक प्रक्रिया स्वीकार करते। ये Ebbinghaus एंड बार्टलेट की पॉइंट ऑफ व्यू, कॉन्सेप्ट या विचारधारा है। अब मैं बार्टलेट की दो प्रयोग के आधार पर इसे समझाने की कोशिश करूंगी। बार्टलेट ने अपने दृष्टिकोण की पुष्टि के लिए दो प्रकार के प्रयोग किए, कहानी संबंधी प्रयोग तथा चित्र संबंधी प्रयोग। इन प्रयोगों में उन्होंने तीन विधियों, क्रमिक पुनः उत्पादन विधि, सीरियल रिप्रोडक्शन मेथड्स, उत्तरोत्तर पुनः उत्पादन विधि, सक्सेसिव रिप्रोडक्टिव मेथड्स तथा एकाकी पुनः उत्पादन विधि, सिंगल रिप्रोडक्शन मेथड का व्यवहार किया। सबसे पहला प्रयोग उनका है कहानी संबंधी प्रयोग, स्टोरी रिलेटेड एक्सपेरिमेंट। बार्टलेट ने छोटी-छोटी कहानियों को शिक्षण सामग्री, लर्निंग मटेरियल के रूप में व्यवहार किया।
क्रमिक पुनः उत्पादन विधि में प्रयोज्य को एक कहानी सुनाई गई। उसने यह कहानी दूसरे प्रयोज्य से, दूसरे से तीसरे प्रयोज्य से और इसी तरह कई प्रयोज्यों को भिन्न भिन्न समय अंतरालों, इंटरवल टाइम पर सुनाई गई। देखा गया कि कहानी का एक रूप मात्रा तथा गुण में बदलता गया। पुनः उत्पादन विधि में एक प्रयोज्य को एक कहानी सुना दी गई और भिन्न भिन्न समय अंतरालों पर कहानी का प्रत्यावाहन रिकॉल किया गया। देखा गया कि समय अंतराल के कारण एक ही कहानी का प्रत्यावाहन एक ही व्यक्ति में बदलता गया। एकाकी पुनः उत्पादन विधि में भी कई प्रयोज्यों जो हर समय से समान थे, हर तरह से समान थे, को एक ही साथ एक कहानी सुनाई गई। फिर भिन्न भिन्न समय अंतरालों पर भिन्न भिन्न प्रयोज्यों से प्रत्यावाहन किया गया। भिन्न भिन्न समय अंतरालों टाइम इंटरवल पर अलग अलग सब्जेक्ट से रिकॉल किया गया। देखा गया कि सभी सब्जेक्ट्स प्रयोज्यों की कहानी में न केवल मौलिक कहानी से, ओरिजिनल स्टोरी से, बल्कि एक दूसरे के द्वारा प्रत्यावाहित कहानी से भी मात्रा तथा गुण में भिन्न थी। कहने का तात्पर्य यह है कि यदि एक व्यक्ति एक कहानी को सुनता है, यदि वो दूसरे को बतलाता है, वो दूसरा तीसरे को बतलाता है, धीरे धीरे उस कहानी का रूप बदल जाता है। नंबर दूसरा, चित्र संबंधी प्रयोग। बार्टलेट ने अपने सिद्धांत को और भी अधिक ठोस बनाने के लिए चित्रों से संबंधित भी कुछ प्रयोग किया। क्रमिक उत्पादन विधि, सीरियल रिप्रोडक्टिव मेथड्स में एक सब्जेक्ट को एक चित्र दिखलाया गया, उससे दूसरा चित्र मौलिक चित्र को देखे बिना ही बनाने को कहा गया। उस चित्र को दूसरे प्रयोज्य को दिखाया गया, उससे भी बिना देखे ही दूसरा चित्र बनाने को कहा गया। इसी तरह क्रमशः कई सब्जेक्ट से चित्र बनवाते गए। देखा गया कि अंतिम चित्र का आकार ओरिजिनल चित्र के आकार से काफ़ी बदल गया। इसी प्रकार और भी ऐसे प्रयोग किए गए जिस पे समय-समय पर प्रयोज्य को कुछ चित्र को बिना देखे ही सिर्फ कहकर बनाने के लिए कहा गया। जब व्यक्ति अलग-अलग ढंग से उस चित्र का अपने मेमोरी के आधार पर अलग-अलग तरीके से उसके आकार तथा प्रकार में अंतर होते चला गया। फिर यह पाया गया कि कई प्रयोज्यों को एक ही साथ एक ही चित्र दिखलाया गया और भिन्न-भिन्न समय अंतरालों पर, टाइम इंटरवल पर अलग-अलग प्रयोज्यों से, सब्जेक्ट से उसी प्रकार का चित्र बनाने के लिए कहा गया। तब पाया गया कि जो भी ओरिजिनल चित्र थे उनका रूप बदल चुका था। इस प्रकार बार्टलेट का कहना है कि कोई भी व्यक्ति प्रत्यावाहन रिकॉल करते समय व्यक्ति सीखी गई सामग्री के विस्तृत वर्णन, डिटेल्स को छोड़ देता है, मुख्य बातें रह जाती है और डिटेल्स बदल जाता है। यह बात कहानी और चित्र संबंधी प्रयोगों में भी देखा गया। जब भी व्यक्ति रिकॉल करता है तो रिकॉल करने का तरीका उसके विषय वस्तु पर काफ़ी निर्भर करता है और व्यक्ति सीखे गए विषय को बहुत ही सरल तथा आकर्षण बनाने का प्रयास करता है और इस कारण ओरिजिनल विषय को, ओरिजिनल सब्जेक्ट को वह छोड़ देता है और अपने से कुछ नई बातों को जोड़ देता है। इस तरह ओरिजिनल सब्जेक्ट का रूप बदल जाता है और व्यक्ति अपने मेमोरी के आधार पर कुछ दूसरा ही चित्र, फिगर एंड कहानी, स्टोरी रिलेटेड काम कर जाते हैं। व्यक्ति के रिकॉल पर उनकी आवश्यकता, नीड, रुचि, इंटरेस्ट, मनोवृत्ति, एटीट्यूड आदि का प्रभाव काफ़ी हद तक पड़ता है। जिन बातों से व्यक्ति की आवश्यकता की संतुष्टि होती है, सेटिस्फैक्शन ऑफ नीड, वह उन पर अधिक बल देता है और जो बातें आवश्यकता या रुचि के अनुकूल नहीं होती है उसको वह छोड़ देता है। सीखी गई सामग्री में प्रत्यावाहन के समय अनेक परिवर्तन, अनेक चेंजेस के बावजूद भी व्यक्ति की रूपरेखा बहुत हद तक नहीं बदलती है। कहा जा सकता है कि कहानी संबंधी प्रयोग में मौलिक कहानी का संबंध भूत से था। भूत का मतलब भूत मतलब घोस्ट से था और उसमें अनेक तरह के परिवर्तन देखे गए। जैसे किसी ने कहा कि मैं एक एक भूत को देखा हूँ और वो इस प्रकार का होता है। वो व्यक्ति किसी दूसरे को बताया, दूसरे ने तीसरे को बताया, तीसरे ने चौथे को बताया। इस तरह से ओरिजिनल भूत, ओरिजिनल घोस्ट जो थी उसमें परिवर्तन हो गया, लेकिन भूत शब्द जो था वहीं पर वो टिका रह गया। इस प्रकार से हम देखते हैं कि Ebbinghaus एवं बार्टलेट दोनों के कॉन्सेप्ट में अंतर है, क्योंकि Ebbinghaus का कहना है कि हम नॉनसेंस सिलेबस पे काम करते हैं और बार्टलेट का कहना है कि हम मीनिंगफुल चीज़ों पर काम करते हैं। धन्यवाद।